यह ऐसे कहते हैं सॉफ्ट बॉक्स यह स्टूडियो में डबब लिया उसके अंदर बल्ब लगाया उसके आगे ट्रेसिंग पेपर या कपड़ा या क्लॉथ वो लगा देते हैं ताके वो लाइट सोर्स छुप जाए और वो जो कपड़ा या पेपर है आप स्टूडियो में आप स्टूडियो में जाते हैं तो सॉफ्ट बॉक्स का बूम पर लगाया वाई एंगल देने के लिए और ये सॉफ्ट बॉक्स एक कम्पनी मनाती है और वो दो-दो पैटन में एक गोल और एक स्क्वेर पनाती है ताके कठे इस्माल कर सकें इनको आप करने हैं एक मुह left क कर लें एक का right कर लें एक को बांस कर लें और एक को सामने डायë Abraila च्हतरी या डेक हुई ए क्षतरी का इस्तमान लिए करता है कि च्छतरी का अंदर याUh ड। होती है अलिमेनियों ह। सिल्वर कोटेट या गोल्डन कोटेट या सफैद कप्रा लगा होता है या सफैद पेंट हुआ होता है अम्रेला को जब मैंने भी ड्रॉग किया था अपने देखा होगा और तस्वीर में नदर आ रही है और या सब्जेट की तरदे के लिए वो अम्रिला ने दे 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 जाएं अम्रिला मेक्स थी सोर्स अें वेरी वरी बिग लाज सोर्स तो वो चारवतर सी लाइट जब आती है पहल का एती है, तो इस सॉफ टाइट बन जाथी, भी प्रिजा को सॉफ करने की नहीं, फ्लैश लाइट को सीधा कर दें तो वो हार्ड डेस्ट पॉसिबल लाइट है, यह छोटा ता बलब होता है, बहुत वाफ़ल होता है, और उसका रिवर्स कर देते हैं, बांस करते हैं, र साथ दारा बना लेते हैं, उपर भी काउज वाइट नीचे भी काउज वाइट आगा लेते हैं और उसकी वाल्स पे से रिफलेट कर लेते हैं या उसके बाहर लाइट लगा जा जा जाते हैं तो इसे कहते हैं लाइट टेंट, उस टेंट के अंदर soft as possible लाइट आती है product photography के लिए हम खास तरपे करते हैं कि उसमें फिर glare reflection आती हैं कामरे की चीज़ना आती हैं यह हम कर लेते हैं और जो professional cameraman यो professional photographers हैं वो light tent है उसको चारत और उसे बंद किया होता है और उसके जगा जगा जिपर लगे होते हैं से कैमरे का lens अंदर डाल सकें और lens के आगे भी एक white disc का filter की जगा वाइट डिस्क लगा लेते हैं ताकि उसके body का जो काला ring है वो भी नजर ना आए तो वो उसमें पीक कर लेते हैं चारत और से soft light होती है light बाहर से नजदीग करके और दूर करके hard soft कर लेते हैं key light बना लेते हैं soft light बना लेते हैं reflection के लिए कर लेते हैं back light बना लेते हैं उस tent के बाहर बाहर से ये एक वो तस्वीरा उसका sample है उन्हें अंदर से दिखाया हो है कि still कोई object है छोटा सा उसकी खुबसूरत तस्वीरे नहीं है उसमें ना तो reflection आएं ना glare आए ना उसके shadows पढ़ें तो ये press में या रिसालों में तस्वीरे देखिए हैं आपने वो इस तरह खेशते हैं ये diagram में ज़रा कि आप studio में काम कर रहे हैं या वीडियो में काम कर रहे हैं सिंगल बाउंस च्छत से बाउंस की सामने जो बैक्टर या आबजेक्ट पढ़ा हुए उसको शूट करने के लिए कैमरा वहाँ शूट करता तो soft light मिलती और चारों तो सी मिलती जो सामने इसके लाइट पढ़ रही होती जिस तरह से बाउंस की हो या वो की बन जाती है इदर लाइट तरह कम होगी तो फिल बन जाएगी उसी की दिवार पर लाइट पर चलेगी तो वो background की light बन जाएगी back line नहीं बनेगी back drop light बन जाएगी एक double bounce होती है कि मैं बजाए चछत पर बाउंस करने के जहाँ से कैमरा रखा हूँ है उसकी दिवार पर बाउंस कर दिया वहाँ सिर्व बाउंस होके चछत पर जाएगी चछत सिर्व वापस जाएगी यह और soft हो जाएगी dreamy dramatic soft light करने के लिए खासतर पर जब खवातीन young girls यह चोटे बचों के फ्रावरी करते हैं तो हम यह टेक्निक इस्तिमाल करते हैं कि आप दो डबल बाउंस कर लेते हैं ताकि सारे कमरें इसमें से light bounce होके आए तो सब तरस से light आए तो जो आगे बच्चा बैठावा है यह चोटा बच्चा है लाइट होगी दिवार पीछे जो उसके फिल मिल जाएगी थोड़ी सी मिलके जो बचे कुछी light उसकी backdrop पे चली जाएगी बैक लाइट देने के जरूरत नहीं पड़ाईगी सिंगल लाइट से इस सारे काम एक फ्लैस से हम कर सकते हैं नेक्स है स्टूडियो में मॉडल की तस्वीर लगाने के लिए डारेक्ट लाइट लगाएंगे हार्ष लाइट लगाएंगे मॉडल है फीमेल है अब रिसाले में छपनी है आड में जानी है तो आप देखें तीन अम्रेला लगी हुई एक बैक लाइट के लिए एक की लाइट के लिए एक फिल के लिए त्री पाइंट लाइटिंग होती है तो विडियो में फिल्म में टॉग्रफी में इसमाल होता है लियावा नेचर सही है अज़ात लाइट सूरज निकालता है उसी को सूरज की रिफलेक्शन में बांस देके फिल्म ना लेता है दो सोर्स हो गई और वो ही सूरज बैकड्रॉप पे लेके लाइट देता है तो थर्ड सोर्स हो जाती है ताकि बैकड्राउट से सेपरेट हो जा बन्दा तो कुदरत के उस सिलसे को एनलाइज करके उन्होंने तरीका ये निकाला कि हम वो परिफेक्शन जो अल्लाइज कर सकता है वो हम नहीं कर सकते है इमिटेट कर सकते है कि की सोर्स सूरज है रिफलेक्शन आसमान से आती है फिल बैकड्रॉप पर या बैकड्राउंड पर या बैक लाइट वो हम खुद करेट कर लेते हैं तो ये तीनों वो इमिलेशन महां से की हुई है ये सोर्स वही है लेकिन बंदे ने साइंटेविक इसको बना के एक वोर्स लाइनों बना के इसको किताबं में मिचा दिया है कि थ्री पॉइंट लाइटिंग बेसिक है अगर आपको थ्री पॉइंट लाइटिंग आप हात वुलियू करलें और अपने की सेट पर किसी पर लाइटिंग करनी है तो अपने हात की तीन उगले ऐसे रखें और जितने लोग हैं एक मिल्गे को काला कलर लगा लें तक की आपको याद रहे आप सेट पे जहाँ जहाँ करेक्टर मूव करते हैं महाँ पे तीन उंग्जें लगाएं महाँ पैंसल निशान लगा लें आपकी की फिल्प बैक लग गई दूसरा करेक्टर है उसकी की की फिल्प लगाएं की फिल्प बैक लग गई आप दस बन्हों का का स्टूडियो आप दस को लाइट करनी है आप की फिल्प लगाने के लिए आसान तरीका है उसके बज़ आप निशान लग जाएं आप तो देखें कॉमन फिल लाइट कहां कहां पे हैं वो आप कम करके जए च्छे आ रही हैं अगर एक रो में तो आप छे में तीन या दो कर सकते हैं की कॉमन अगर कहीं जा सकते हैं ये की बैक एक की मन जाए तो आप लाइटिंग कम कर से हैं लेकर अरिजिनल तरीका इस थ्री पॉइंट लाइटिंग ये एक प्रफेशनल स्टूडियो है यारप का जो अपनी फिटाग्रफी करता है प्राइट फिटाग्रफी परफ्यूम फिटाग्रफी एविटाइजिंग के लिए मॉडल की फैशन की ये उनके पास फ्लैशेज स्टूडियो फ्लैशेज इक्सपेंसे वाली बहुत पाफल होती हैं तो उनकी अम्रेला भी बहुत बड़ परफ्यूमस की होती हैं किसी डृइंक की होती हैं उन में शैडर नि inflation दि आनी होती है कि किसी चीज के reflection आनी है 3D में अगर आप देखें तो भोतल में खोई राघरे री होती है वो reflection के लिए हम black और white object सामने allen से लिका देते हैं बजाए है कि वो स्ट्रे हर चीज निजरा निशू हो जाए तो जो हम जहां दिखाना चाहते हैं वह हम वो आपजेट को हिला कर ले जाते हैं उसका रिफ्लेक्शन दिखाते है उसको तो दिस अ प्रफेशनल स्टूडियो लाइट करने के लिए देखें उसने थ्री पॉइंट प्रिंटेड आर्ट है ग्राफिक आर्ट है तारा 2D होता है कैमरा सहर कर चीज को कनवर्ट करके 2D में कर देता है फ्लैट कर देता है उसको आप इसी लाइटिंग से अपने टेक्निकल नॉलेज से कंट्रोल से उस थर्ड डिमेंशन को इलूजन कर सकते हैं यह तस्वीर में दिखाया गया है इस तरह प्राणी फ्राणी मोडल का इसको भी बाउंस लाइट से और रफ्लेक्टिल लाइट से और सॉफ्ट लाइट से एक्स्पोज किया हो है वो उसकी फीलिंग जो है वो हार्श नहीं आ रही बलके आपको लगता गया रही कैमरा में ले लूँ इस इस the kind of photography we people do it.